इस दॉक्टर गुंजन विशुकर्मा वेलकमिंग यॉल इन माइंडफुल जर्नी आम मैं आपसे बात करही थी रिष्टों के बारे में हमने एक सीरी शुरू की थी रिष्टों को पहचानी है और मैंने मोटे तोर पर इसमें आपको तीन रिष्टों के बारे में बताया था का कर्ले हैं आपको उनका लिनक मिल जाएगा तो आप बहां जाकर क्लिक करेंगे तो आप उन पार्ट को भी देख पाएएगा और अगर आपने मेरे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस सब्सक्राइब कर लिजए, ताग कि इसी तरह की बहुत अच्छी सी information आपको मिल सकें क्योंकि मुझे तो information बाटने में बहुत मज़ा आ रहा है तो आपको भी देखने में ज़रूर मज़ा आएगा आप मेरे साथ बने रही है मुझे subscribe कीजिए like कीजिए comment कीजिए आज की reading शुरू करते तो मैंने आपको पहले पार्ट में karmic relationships के बार अच्छे लोग दिया जाता है और आपको और अधिक करने के लिए अच्छे लोग दिये जाते हैं और अधिक पुन्य अरजित करने के लिए आपको और अधिक सोल में रिलेशन्शिस दिये जाते हैं अब तो ट्विन फ्लेम रिलेशन्शिप क्यों दिया जाता है देखिए यह तो आप सभी को पता है और मैंने अपने प्रीवेस वीडियो में आपको बताया भी है कि everything is energy हर एक चीज उड़ जाई होती है तो आत्मा भी एक तरह की उड़ आत्मा जिसकी हम बात करते हैं वह एक उर्जा है तो अगर वह आत्मा यानि वह energy ने अपने उपर negative energy कर लिए negative energy मतलब karmic burden उखटे कर लिए तो वह karmic relationships को experience करेगा अगर उसी energy ने अपने साथ positive energies को जोड लिया है मतलब अपने साथ पुन ने जोड लिया है तो वह क्या सोल मेट टाइप के relationship को अच्छी life को enjoy करेगा अब देखिए जो सोल होती है ना उसका main purpose नहीं तो karmic burden में जाना है और सोल का नहीं purpose किसी प्रकार के materialistic pleasure में जाना है सोल का जो purpose होता होता उसका अध्यारतनी गुद्गास उसका spiritual development करना तो कार्मिक जो burden दिये जाते हैं आपको कार्मिक relationship दिये जाते हैं आपको कार्मिक जो आपके जनम होते हैं उसमें आप तन की जरुवत माने जैसे रोटी कपड़ा मकान पैसा लड़ना जगड़ना टेंशन लेना इस तरह की आपकी life रहेगी सोल मेट टाइप का जब आपका relation चल रहे हैं इसका मतलब आपकी जो आत आत्मिक चर्चा सुनना अच्छा लगेगा आपको मंदिर जाना दर्शन करना माला करना यह चीज आपको अच्छी लगेंगी तो दीरे दीरे रुजहान जो होता है आत्मा का जैसे विकास होता जाता है हर जनम में आत्मा का विकास होता जाता है विकास होने एक साथ आत्मा का जो है जरूरते बदल जाती जब आत्मा अपने लोवर फ्रिक्वेंसी में होती लोवर फ्रिक्वेंसी नेगेटिव फ्रिक्वेंसी में होती तो वह पैसा कमाना है ना इस तरह की सारी चीजों में रहती वह हुआ उसके कार्मिक जनम फिर उसके बाद आत्मा को और विकास हो और डूलबमेंट हो जाता है तब जो आत्मा धृति पर आति पराते हैं तो जाता है, आप वे आत्मा जनम लेती है एक ही वजह से और वह वज़ह है. मतलब आत्मा जो है जब इतनी ड्राइस लृत्रूब करने के लिए आई हो जाती है जिसको जो IQ जात से बाद्ध्यात्मिक विकास करने के लिए धर्ति पर आत्मा आप में यहां जो आत्माय उति है जो कि धर्ति पर सरफ यह क्योंकि वो अपना leaning spiritual development करें और दूसरों के ом spiritual development में वो और हायर स्टेट इसका है यह का दूसरों के spiritual development में योगदान दे सब कुछ के ऐसे जो वुक्तर में पुलते हैं जो जैसा हमारे हैं प्राने में विवेकानन चाहरी है जो रहे होगे जिए hard विकास करें अपना अधियात्मिक Mmm भाल विक्तॉर चाष्न के विकास के ऐसी जौ नगल वाल विकास केJa इसो डबलब्ड फो टैयोच जीज लगों की बात नहीं कर रहे हैं जो एक्च्वल में स्पेरिचॅल होते इस तरह के जो लोग होते हैं वो तीसरी टाइप हो गई सोल्स की है जनम लेने का तीसरा कारण अब इस जो हायर परपस है जनम लेने का जो यह हायर परपस है उसका जो एक टाइप है that is twin frame relationship तो कि दूसरे जो टाइप्स होते हैं जो सन्यास ले लेते हैं जो कि सन्यस्त हो जाते हैं जो पारिवारिक जीवन में नहीं जाते हैं और फिर वो एक अलग लाइफ पात हो जाता है लेकिन जिन सोल्स का लाइफ परपस होता है अपना अध्यात्मिक विकास करना लेकिन उनका पाथ अलग होता है, मतलब उनका रास्ता वो अलग चुनते हैं, उस अलग रास्ता चुनने वाली जो ये आत्माय होती है, जो धर्ती पर आती है, ये ट्विन फ्लेम रिलेशन्शिप में हो सकती है, तो अब क्या होता है ये ट्विन फ्लेम रिलेशन्शिप में इसको अब आगे का जो concept ने आपको दे रही हो सकता है आपके लिए बहुत नया हो आपने पहली बार सुना हो और आप इसको reject करने के आपकी इच्छा हो कि ने ऐसा नहीं हो सकता तो देखिए वो तो आपकी free will है आपकी अपनी समझ आपकी अपनी intuition और आपका अध्यात्मिक विकास कितना हुआ है उसी पर depend करेगा कि आप मेरी चीज़ को कितना resonate कर पाते कि नहीं कर पाते क्यूंकि जो मैं बोल रही हूँ वो मैं अपने ये समझ लिए अपनेachnick level से बोल रही हूँ और आप जो perceiver कर रहे हो वो अपने आत्मिक level से परसीव कर रहे हो, तो अगर मेरा आत्मिक लेवल, आपके आत्मिक लेवल से मैच होगा, तो मेरी बात आप रेजोनेट कर पाओगे, और अगर आपका और मेरा आत्मिक लेवल मैच नहीं करता होगा, तो मेरी कई होई बात को आप रेजोनेट नहीं कर पाओगे, तो इसमें मे इफ़कात आपकी आत्मिक उन्नती कितनी है उस पे डिपेंड करता है कि आप मेरी आगे कई भी बात को आप कैसे लेती हो पर मैं जो आपको बताने जा रहे हूं इसको एक नए कंसेप्ट की तरफ समझने की कोशिश कीजिए और हो सकता है कि आप रेजोनेट कर पाएं तो आप देखिए आगे मैं आपको बताते हूं ट्विन फेम रिलेशन्शिप कैसे होते हैं देखिए यहां पर मैं आपके लिए कुछ डाइग्राम बना कर लाइए यह है सोर्स सोर्स माने जिसमें से सबकुश निकल कर आया है इस रस्टिक करता है जिसे हम बोलते है या जिसे हम पून होता है complete होता है इसको किसी और वस्तू के आफशकता नहीं होती और source के अंदर source को जब ऐसा लगता है कि मुझे श्रस्टी करनी है तो उसके अंदर से क्या निकलती है इसी में से energies यानि आत्माएं बहार निकलती है और श्रस्टी का निर्मान होता है इसको creator force भी बूलते कि यह इसको कुछ और करने की इच्छा ही नहीं होगी यह आत्मा इसके साथ एक ही रहता है इसको spirit बोलेंगा भी यह आत्मा भी नहीं कह सकते है यदि यदि source अपने अंदर से किसी energy को बाहर निकालता है उसको एक अलग existence देता है तो वो जो source में से निकला हुआ जो भी material और वो भी अपने आप में कैसा होगा पूर्ण होगा बिल्कुल तो वो कभी भी और source क्या करना चाहरा है स्रस्टी का निर्मान करना चाहरा है source जानना चाहता है कि completeness की journey क्या होती है तो source ने अपने अंदर से spirit separate करता है और वो चाहता है कि spirit जो है न experience करें कि कैसे पूर्णत से पूर्णता कैसे प्राप्त की जाती है वो source यह चाहता है कि मेरे द्वारा निकली हुई यह spirit जो है यह इस journey पर जाए इस यात्रा पर जाए और वो complete होकर वापस मेरे पास आए लेकिन जो जो यह sources निकल रही है नहीं यह soul नहीं है भी soul क्या चीज़ होती ही मैं आपको बत लाठ नहीं होंगे तो यह कैसे जनम लेगा कैसे यह experience करेगा पूर्नता का तो यदि कोई पूर्ण आत्मा को पूर्णlo it पार्ट को पूर्णता का एसास करना तो इसको क्या होना पड़ेगा अपूर्ण होना पड़ेगा इंकम्प्लीट होना पड़ेगा तो यहां पर सोर्स क्या करता है कि यह जो अपना खुद का हिस्सा था पूरा हिस्सा इसको यह डिवाइड कर देता है इसको डिवाइड करके इसको incomplete बनाता है और अब इस आत्मा के यानि spirit के इस spirit के कितने टुकड़े हो गए हैं दो टुकड़े हो गए और दोनों ही टुकड़े incomplete हैं तो अब यह spirit नहीं कहलाएगा अब यह जो incomplete हिस्से है spirit के यह कहलाएंगे सोल्स तो यह सोल्स जो होती है जो एक ही spirit के एक ही के दो टुकड़े तो निकल के आहना spirit के यह दो टुकड़ों में से एक पर तो feminine यानि की female की तरह के जो गुम होते हैं वो उसके अंदर जादा होते हैं और बाकी के आदे टुकड़े में masculine माने जो male characters होते हैं वो उसके अंदर जादा होते हैं तो incomplete souls भगवान ने क्या रास्ता निकाला है पूर्णता की जरनी की और जानी के लिए उसने एक spirit के यानि एक whole soul के एक पूर्णता सोल के उसने दो टुकड़े किये हैं एक बनाई masculine soul और एक बनाई उसने feminine soul तो यह जो दो टुकड़े हैं आपस में यह कहलाते हैं एक दूसरे के twin flames यानि इनको शिव शक्ती भी कहते हैं जिसे आपने mythological character में देखा होगा आधा पार्ट शिव का बनाते हैं आधा आधा पार्ट में राधा नजराती है तो इस तरह एक ही सोल के दो पार्ट होते हैं उसमें से जो एक पार्ट होगा masculine और एक पार्ट होगा feminine यह दोनों जो सोल्स ना यह कहलाती है हमारे इंडियन mythology में इन ही को शिव शक्ति कहा जाता है और हमारे इंडियन mythology में राधा कृष्णी जो है यह ही कहा जाता है अपने जरूर से यह message भी देखा होगा कि कृष्णी राधा से शादी क्यों नहीं की क्योंकि शादी करने के लिए तो दो लोग चाहिए एक ही आत्म के दो हिस्से एक masculine और एक feminine जो होते हैं वो कहलाते एक दूसरे के twin souls twin flames अब यह भी अधूरी हो गई यह जो हिससा है आत्म का यह भी अधूरा हो गया तो अब क्या होता देखिए अब dynamic बनती है यह जो Soul है यह जो सोल है जो पहले पूर्ण थी इसको spirit से मिलनेगी, source से मिलनेगी, इसको कोई इच्छा नहीं थी, क्योंकि यह खुद source थी, यह खुद ही complete है, जैसे यह twin flame में convert होती है, जैसे यह twin flame में convert होती है और इसकी journey शुरू हो जाती है, इसको फिर से source की तरव मिलने जाने के से फसेगी, इसमें यह soulmate cycles में फसेगी, और इसी के अंदर यह जो इतनी old हो जाएगी, इतनी old हो जाएगी यह soul की ultimately यह केवल धरती पर आने लग जाएगी, अपने अधियात में विकास के लिए धरती पर आने लग जाएगी, अब क्या होता है, जब यह जो souls के पार्ट है, जब यह पार्ट, जब यह पर्ट काफी अफिकास नहीं हुआ है, तब यह soul अपने life path पर चल रही, अपने carison, जनम ले रही है और अपना development कर रही है, और यह soul भी जनम पर जनम ले रही है, अपना development कर रही है, होता क्या है कि जब यह नहं हों तक तक जो जोस के टुकडे, का अन्तिमज उसकता है या एक फाइनल एक अंतिम इसक्राइब तो अपने फईनल जन्मों के अंदर यह दोनों यह बहुत दवलाप्स कुंकि。 वह क्ई में वह इनका आपली एम रहा गया के ऊशनके गुप स्पिरिश्य नापने डेवलप्मेंट तो इन दोनों की सोल की फ्रिक्वेंसी विल्कुल सेम होती है, सोल की फ्रिक्वेंसी मतलब क्योंकि आपको पता है हर हर चीज वाइबरेट कर रही है, तो वाइबरेट करने वाली चीज की एक फ्रिक्वेंसी होती है, तो यह दोनों एक ही में से निकले हुए, इसलिए इन दोनों की सोल फ्रिक्वेंसी क्योंकि हर सोल की अपनी फ्रिक्वेंसी होती है, जैसे सोल का थम इंप्रेशन होता है, जैसे अपना थम इंप्रेशन वही रहेगा, आप मैच नहीं हो सकता दूसरे इंसान से, जैसे DNA आपका किसी दूसरे इंसान से मैच नहीं हो सकता यूनिवर्स में स्रस्टी में आपकी सोल फ्रिक्वेंसी यूनीक होती है, वो सोल फ्रिक्वेंसी किसी और से मैच नहीं होती है, लेकिन वो सोल फ्रिक्वेंसी आपकी स्क्रीम से मैच होती है, यानि इस सोल की फ्रिक्वेंसी और इस सोल की फ्रिक्वेंसी क्या होती है, अब ज जैसे जैसे इनका spiritual development होता है और इनकी ये अपनी soul frequency में आने लग जाती है अपनी soul frequency के साथ align होने लग जाती है और बिल्कुल मतलए इनकी frequency ऐसी हो जाती है जर अलग अलग journey करते हैं इनकी frequencies बिल्कुल match होने लग जाती है और ये भी मैंने आपको बताया था law of attraction की हिसाब से कि आप यह attract करते हैं जो आप खूद होते हैं तो ये twin frequency एक की frequency पर vibrate करने लग जाते हैं ऐसे conditions बनती ऐसे सिर्थार एलाइन होते हैं कि यह दोनों twin soul physically एक दूसरे से मिलती हैं, मतलब एक दूसरे के आमने सामने हो जाती है, मतलब कई जनम हो सकता है, सैकड़ों जनम हो सकता है, हजारों जनम यह souls दोनों जो हैं, एक दूसरे की counterpart कलाते हैं, और यह दो जो बिच्छडी होई जो आतम होती ना ये एक दूसरे के साथ में फिजिकली कॉंटाइक में आती एक दूसरे को देखती है एक दूसरे को जानती है एक दूसरे को पैचानती है और यह connection ऐसा होता है कि अजनवी आदमी को अगर आपका twin flame है तो उसको देखते ही आपको idea हो जाता है क्योंकि आपकी soul already बहुत developed होती है तो उसको देखते ही जो twins होते हो एक दूसरे को पहचान जाते हैं और अगर जादा spiritual development किया हुआ तो पहचान जाओगे और अगर थोड़ा सा कम development होगा आपका तो आप पहचान तो नहीं पाओगे लेकिन आपको एक बहुत solid strong connection फिल होगा इस आत्मा से और यह जो connection होगा ना यह आपके normal love relationship जैसा बिल्कुल भी नहीं होगा आप पतलब रोमेंटिकली involved होना यह चीज़े आप बिल्कुल relationship होता है तो यह जो यहां पर भी प्रेम है obviously यहां पर प्रेम होता है लेकिन वो प्रेम आपके karmic प्रेम से या आपके soulmate प्रेम से बहुत different तरह का बहुत sacred type type का प्रेम होता है one thing दूसरी जीज़ अब यह ज़रूरी नहीं है कि जो masculine है वो हमेशा male body में ही मिले और जो feminine energy वो हो तो और यह भी हो सकता है कि masculine और feminine दोनों ही गुण दो female body में हो और masculine feminine दोनों ही गुण दो male body में हो तो twins का male और female होना भी बिल्कुल ज़रूरी नहीं है दो female एक दूसरे की twin हो सकते है male feminine हो सकता है और female masculine हो सकती तो इस तरीके का twin flame का relationship बनता है यह तो आपको I think clear हो गया में लीजे between मिलते तब क्या होता है feminine soul होती है by default by default इसके अंदर masculine character होता है क्योंकि हर एक व्यक्ति के अदर कुछ feminine गुण होते है कुछ masculine होते हैं तो feminine होते भी उसमें कुछ masculine character रहेगा और masculine होते हुग उसमें कुछ feminine character रहेगा अब होता क्या है कि यह जो feminine यह ना इसके यह masculine के गुण इस masculine के साथ बिलकुल compliment करते हैं और इस इसके जो feminine गुण होता है यह इस female के गुणों के साथ बिलकुल compliment करते हैं तो इसलिए इनको complimentary soul भी बोला जाता है, जिसे कि किसी puzzle के दो हिस्से होता है, इनको fit कर दो तो पूरी puzzle complete हो जाती है, इस तरह के ये souls होती है, ये एक दूसरे को complete करती है, एक दूसरे को complete करती है, और क्योंकि इन दोनों souls को एक दूसरे के साथ पुलनता का हैसास होता है, इसलि एज में मिले हो, एज डिफ्रेंस भी हो सकता है, हो सकता है, फैमिनाइन बड़ी हो, मैस्कुलीन चोटा हो, या मैस्कुलीन बहुत बड़ा हो, फैमिनी चोटी हो, यानि कैसा भी कनेक्शन हो, अगर ट्विन फ्लेम से आपको से मिलेंगी, तो एक तरह का नेवर एंडिंग सामने आती है, एक दूसरे के सामने आती है तो ये एक दूसरे को ट्रिगर करती है, ट्रिगर करने का मतला एक दूसरे को विकास, के लिए li levenual develop men के लिए three करते हैं तो यह एक्दम से अपने इसको याद आजाएगा कि मेरा जनम लेने का परपस क्या था और यह सीधा अपने spiritual development की जहां भी किसी भी स्थीती में होगी निकल कर अपने spiritual development मिलाएगी और यह masculine भी इस feminine से मिलने के बाद में अपने जो भी कार्मिक burdens होंगे डाफ होंगे उनको खतम करके वो भी अपने spiritual development की तरफ जाएगा इस condition में क्या होता है mostly इस relationship में इस dynamic में जो फीमेल होती है वो पहले spiritual development की तरफ जाती क्योंकि फीमेल की जो लॉजिकल माइंड कम काम करता है फीमेल का intuitive माइंड ज्यादा काम करता है तो जो feminine energy जिसमें भी होगी चाहिए वो मेल में हो या फीमेल में हो वो अपना spiritual development की तरफ जाती है और वो कई मतलब मल्टिप्लाई हो तेजी से उसका spiritual development होने लगता है और जो masculine counterpart होता है वो अपनी फीमेल पाटनर के पीछे पीछे उसको फॉलो करते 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 वो भी जाता spiritual path की तरफ यह और इस condition के अंदर अगर दोनों twin flavors मिले हैं और conditions आरे ठीक है मतलब कि दोनों unmarried है और दोनों को शाद होने की 100% संभावना होती है कि वो union में चले इसको union बोलते हैं तो physical union में वो जा सकते हैं लेकिन अगर यह सोल्स इस condition मिलती है कि इनके शादी होने जैसी स्थिती नहीं है तो आप ही ध्यान रखिए कि twin souls कभी भी कभी भी आ अपने कार्मिक relationships को छोड़कर अपने soulmate relationship को छोड अगर एक दूसरे के साथ में unite नहीं होती है क्योंकि वो क्योंकि प्रिंग सोल्स इतनी समझदार सोल्स होती है इतनी old souls होती है कि वो अगर वह समझती है कि उनकी life में कोई karmic debt है तो वो उनको complete करना ही पड़ेगा तो जो twin flame union होती ही न मतलब twin flame जब सात रहने आते हैं तो व व्यक्ति का नुकसान होने की सिती होती है संभावना होती है तो यह twin souls जो होती है यह अपने separate ways पे चलिया आती है अलग-अलग हो जाती है और अलग-अलग रहेकर अपना अध्यात में विकास करते हैं आपने जैसे देखा है राधा और कृष्ण को आपने देखा है क्रिश् में उन्होंने अपना-पना development किया तो यह twin souls इसी तरह के होते हैं जैसे शिव और शक्ति का जो हो जाती क्यों हो जाती क्यों कि शिव भी वहाँ पर unmarried condition में थे और शक्ति भी unmarried थी तो वो twin souls के बीच में union होना possible ता लेकिन अगर आपके life purpose अलग है या आपके कोई कार्मिक क्रिश्न ने बुस्ते दूसरे बहुत से लोगों को promise कर रखा था कि जब मैं क्रिश्न बनूंगा तुमसे शादी करूंगा मैं क्रिश्न बनूंगा तो तुमको अपनी पत्नी बनूंगा ऐसे उन्होंने इसलिए उन्होंने सोला हजार something शादियां भी थी तो क्योंकि अगर आपके कार्मिक बाकी होते हैं तो ट्वीन सोल्स यूनाइट नहीं होती है वह स्पिरिच्वल डवलप्मेंट पर जरूर चली जाती है लेकर और अलग रहने के बाद में यह क्या करते हैं जो उनका अधूरा पार्ट होता है ना क्या कमी रह गई उनके अंदर क्या कमी यह अपने स्पिरिच्वल डवलप्मेंट के जारा अपने ही आपको कंप्लीट करता है और दूसरा जो काउंटरपार्ट होता है ना वह भी अपने स्पिरिच्वल डवलप्मेंट के जारा अपने ही आपको कंप्लीट करता है और इसलिए फिर ही क्या हो जाते है अपने आप को फिर से spirit बना लेना, soul से spirit में convert हो जाना, पूर्णता से पूर्णता में चले जाना, इश्वर में मिल जाना, मुक्त हो जाना, जिस भी तरीके से आप इसको समझना चाहें, ये soul purpose इस तरह के आत्माओं का होता है, इस whole again होने के बाद में अगर स्थितिया बनेगी तो हो सकता ह इस जनम के बाद में अभी और जनम नहीं लेंगी, क्योंकि ये पूर्ण हो चुकि अभी इश्वर में जाकर शोर्स में जाकर मिल जाती है, तो इस तरह का ये जो बहुत ही sacred, बहुत आध्यात्मी, बहुत beautiful relationship जो होता, ये कहलाता, twin flame relationship, तो आई थिक आपको अच्छी तरह से बाद समझ में आ गई होगी, और चुकि ये तो हम tarot reading का section ले रहे थे, तो अब क्योंकि मैंने बहुत लंबा टाइम तो आपको समझाने में ही कतम कर दिया, तो अब एक काम करते हैं, मैं quickly 2-3 tarot cards लेकर आपको देखते हैं कि tarot हमारे साथ resonate कर रहा है कि ने कर रहा है, ब Bushis और है तरचे में तो हमारे साथ और हमारे हैं कि तेह स्चलते हैं कि ने घ virtडोंकि भी आपको ये तो आपको प्चतता हैं कि ले तो हमारे सींगनी प relative progressित थे अपस्ता है कर दो कि जो जा बैए वाइ इसकी खुषे इसकी शुरुवाद देखे फわか इसकी क्यों होती है पतल अब इसकि शुरुवाद है इसलिए होती जब यह यह एक दूस्रे कि प्रति इनका पूल होता है वह बढ़ को देनाइश कर पहते और वह शून नहीं पाते यैंकि तो यह पुल तो उनको साथ आने के लिए केता है लेकिन उनके जो धीने के लिए लिए खगाता है तो condition काँसी बनती है? Fighting की condition बनती है, मतलब शुरुवात में Twin Flame journey में, अगर आपको नहीं पता है कि आप Twin Flame हो और आप करने के आए हो, जब तक आपको याद नहीं आ जाता है आपना sole purpose, तब तक तो यहाँ पर क्या रहता है? तब तक यहाँ पर रहता है? Fighting Fighting मतलब जगडा-फसाद-Conflict और उसके बाद क्या होता है? देखिए, Isolation Isolation मतलब बार-बार जगडा होना और बार-बार सेपरेट होना इस तरह की condition बनती है Twin Flames की और उसके बाद काड आता है? Ordinance, Eight of Pentacles काड है मतलब उसके बाद बहुत जगडा, बहुत जगडा फसाद होने लग जाता है तब यह लोग इनको समझ में आता है कि यहाँ पर हम आये क्यों है और फिर क्या करना है? Work, this is work card, महनत का काड है कैसे मैं आपो शुरू करूँ यह महनत का काड है मतलब उनको समझ में आजाता है कि यहाँ पर हम कुछ ordinary नहीं है हम यहाँ पर कुछ special काम करने के लिए हमको अपना soul purpose याद आजाता है और soul purpose याद आने के बाद में वो काम करना शुरू करते है वो काम क्या होता है? वो inner work कहलाता है यानि meditation करना या उस तरह की दूसरी साधना है करना जिससे कि उनका karmic depth कतम हो उनके soul में depth कतम हो और वो depth free हो पाए उस तरह का जिता भी work होता है वो twin flame journey में आपको इस तरह का work करना ही पड़ता है अगर आप नहीं करेंगे इस work में आप नहीं जाएंगे कोशिश नहीं करेंगे आप अपनी आत्मा की purity में आने की कोशिश नहीं करोगे तब तक तो आपकी यह condition चलती रहेगी अब तो twin flame watch कर रहे हैं तो जब तक आप work पर नहीं जाओगे आप अपनी inner work पर नहीं जाओगे यानि आप महनत शुरू नहीं करोगे आप कार्मिक डेप्स को खतम करना सोल में डेप्स को खतम करना शुरू नहीं करोगे और अपनी purity में नहीं आओगे तब तक आपके साथ होने का कोई मतलब नहीं आप सिर्फ एक दूसरे को hurt करोगे दुख पहुचाओगे आसू पहुचाओगे अपने आप में पूर्ण होने के बाद में व्यक्ति अपने आपको कंप्लीट करने की जर्णी पर लग जाता है अपने आपको कंप्लीट करने की जर्णी पर लग जाता है और अब इसको किसी और बाहरी वस्तू के आउश्चता नहीं देए अपने आप में खुद में कंप्लीट हो जाता है और उस कंप्लीट होने के लिए क्या करना पड़ता है यह कार्ड नमबर है फाइफ और वांड टोटालीटी टोटल ट्रांसफोर्मेशन करना पड़ता है पहले आप जो थे और अब आप काम करने के बाद वर्क करने के बाद आप जो है वह आप बिल्कुल टोटली ट्रांसफोर्म हो जाओगे बिल्कुल बदल जाओगे और यह process एक slow process है, यह रातो रात होने वाला process नहीं है, यह नहीं कि आज कल अपने twin से मिले, और 5-10 दिन, महीना, 2 महीना, 5 महीना, 5 महीना, साल, 2 साल आपने inner work किया, और आप कोगे कि मेरी union का है, मेरी कुम होना twin को नहीं मिला, तो यह एक बहुती slow journey है, धीरे होने वाली journey क्यो आपने आपको छुडा लेना पड़ता है, ऐसी हर एक चीज से आपको दूर होना पड़ता है, जो आपको आपकी soul purpose की तरफ जाने के लिए रोकने वाली स्थीतिया है, चाहे वो service हो, या वो लोग हो, या वो परिस्थितिया हो, वो कोई जगह हो, ऐसी हर एक चीज जो आपक दूर जाना, eight of cups मतलब दूर जाना पड़ता है, और night of wands, passionate movement forward, कहां, कहां movement लेना है, passionate forward movement, फटा फट से किस तरो बढ़ना है, six of cups, याणि अपनी twin flame union की तरफ, अपनी twin flame union की तरफ, अपनी twin flame union की तरफ, अपनी twin flame union का आएगी, जभ आपको काम करना शुरू करोगे, और ये lovers का छोइस काड है इस जर्णी में इस यातरा में इस रिलेश्मेशंशीप को आपको करना पड़ता है आप यह चॉइस आपको लेनी पड़ेगी ऐक्शन आपको करना पड़ेगा और तब ी पॉसی सब्सक्राइब ने कर लिया बिए तो टॉ पॉस्प है union is there लेकिन यह जो union की रहा है नहीं आसान रहाने 10 of swords यह बहुत मुश्किल बहुत painful journey होती है और इसमें success पाना है तो आपको inner work करना पड़ा है success का success इसमें बिल्कुल possible है लेकिन कब जब आपने अपना inner work complete कर लिया और four of pinnacle four of pinnacle मतलब बता रहा है कि twin flame को यह बहुत rare connection होता है यह हर एक को नहीं मिलता है जैसे अभी की condition में यह का जाता है कि पूरी धरती पर one fourty four thousand twin flame से मतलब एक लाग 44,000 twin souls अभी धरती पर है तो आप देख लिजे धरती की जो population हो बिलियंस में है और यहां पर क्यों एक लाग 44,000 twin souls इस वक्त धरती पर हैं और यह धरती पर क्यों होती है धरती पर इस वक्त में इसलिए आई है क्योंकि धरती का समय बदल रहा है नई cycle में धरती एंटर करें धरती को इस वक्त अपनी धरती भी अलाईव है और धरती को अपनी सोल फ्रिक्वेंसी इस वक्त बढ़ाने की जरूत है तो धरती की सोल फ्रिक्वेंसी बढ़े उसके लिए 144,000 twin souls यहां पर आई है और यह twin souls आगे पीछे अभी जल्दी देर से जाएंगी अपनी spiritual journey पर करेंगी अपना spiritual development और उस spiritual development की दोरान इनका खुद का जो vibration raise होगा उस बड़ी हुई vibration को धरती के अंदर दिया जाएगा धरती के vibrations को बढ़ाया जाएगा और धरती एक नए यूग में प्रवेश करने के लिए काबिल लायक हो पाएगी तो twin souls का purpose यहाँ पर खुद का आत्मी क्विकास करना अपने आसपास की जो दूसरी आत्मा ही होती उनका आत्मी क्विकास करना और धरती की vibrations को बढ़ाने नहीं और जब आप ऐसे रिलेशन के अंदर होगे तो ऑब्यसलिय आप भगवान के साथ बहुत कनेक्टेट फिल करोगे आप इस पिरिट के साथ में या जो यूनिवर्सल एनरजी इनके साथ में आपको आप अलाइन हो जाओगे आप आपको मदद मिलेगी हमेशा आपको वहरी मदद भगवान की यूनिवर्स के आपको इस जर्नी पर हमेशा मदद मिलती है यह प्रोटेक्शन काड़ देखिए क्योंकि यह जो प्रिंट फ्लेम रिलेशन बनाया है यह आपने तो बनाया नहीं यह तो भगवान ने आपको बना कर दिया है तो आपका यह जो कनेक्शन है यह दे लवर्स कनेक्शन है और इस पर गाइडेंस अजली गाइडेंस मतलब इसको इश्वर का प्रोटेक्शन होता है इसको एंजल्स की पुरी गाइडेंस मिलती है और अगर आप इपने सॉल परपस में एंटर कर जाते हो और आप महनत करते हो तो आप as a soul आप complete हो सकते हो तो आई थिंक यह तेरो रिडिंग में बिल्कुल रिजनेट किया है हमारे साथ और मेरे को लगता है कि यह आपको समझ में आ गया होगा और यहीं पर हमारी यह सिरीज कहतम होती है रिष्टों को पहचानिये कार्मिक रिलेशन्शिप में है तो उनको जल्दी से जल्दी आप स कभी न कभी तो आप अपने ट्विन फ्लेम से जरूर मिलोगे कभी न कभी तो आप अपनी स्पिरिचल जर्णी पर जरूर जाओगे तो जितना जल्दी से जल्दी हो सके अपने स्पिरिचल डवलपेंट कीजिए धर्म कीजिए पुन्नी कीजिए अध्यात्मिक विकास कीज और जल्दी से जल्दी जनम मरन के चक्कर से आप निकल जाईए तो आई थिंक यह सीरीज आपको पसंद आई होगी आपको इस सीरीज कैसी लगी लाइक कीजिए कमेंड कीजिए मुझे सब्सक्राइब कीजिए मैं आपसे मिलती हूँ फिर अगले वीडियो में तिल देन स्टे हैपी से ब्लास बढ़ाइ